हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक्निकल Ayush में। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जब आप IRCTC का Account login करते हैं तो जो आपको login problem आती है उसको फिक्स कैसे करना है या उसको सही कैसे करना है, आज मैं आपको वही स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो दोस्तों, आप जब भी login करते हो, चाहे IRCTC के ऐप में login करो चाहे IRCTC की website पर login करो, तो आपको एक प्रॉब्लम हमेशा आती है। जब भी आप अपना आईडी और पासवर्ड लिखते हैं, एकदम सही सही आईडी पासवर्ड लिखने के बावजूद भी जब आप login पे यहाँ पे नीचे क्लिक करते हैं तो आपको हर हर लोगों को सिर्फ एक ही प्रॉब्लम आती है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ प्रॉब्लम्स क्या आती है और उसको सही कैसे करना है। तो दोस्तों, सबसे पहले आप login पे जब भी क्लिक करते हो तो आपको रीकैप्चा का ऑप्शन आता है। रीकैप्चा का ऑप्शन ये ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाता है। फिर उसके बाद एक आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा जो हर पर्सन को, अधिकतर लोगों को मिल रहा है। तो बहुत से लोग ऐसा इसको Solve नहीं कर पा रहे हैं, टिकट ही नहीं बुक पा रहे। जैसे देखिए अभी समथिंग रॉन्ग लिखा हुआ है नीचे आ रहा है, लेकिन कुछ टाइम बाद ये आपको मैं आपको दिखाऊंगा एक प्रॉब्लम आ रहा है। यहाँ पे जो लिखा होता है invalid user name and password लिख है, लिख के प्रॉब्लम्स आती है। जैसा कि अभी देखिए यहाँ पे थोड़ी देर बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा। जैसे आपकी देख सकते हैं एक यहाँ पे एरो आ गया है, please enter valid user name and password. दोस्तों, जैसा कि मेरा जो पासवर्ड एंड यूजर नेम है सब एकदम राइट है, फिर भी प्रॉब्लम्स आ रही है। कभी कभी आती है ऐसे प्रॉब्लम, कभी कभी तो हमेशा आती है, चाहे website हो चाहे चाहे कुछ भी हो। दोस्तों, अगर आपका Account problem देती है तब जब आप मतलब बहुत टाइम हो जाता है या फिर इसको आप अच्छे से नहीं कर पाते, तो इसको सही करने का सिर्फ कुछ तरीके ही हैं। चाहो तो आप इसको फिर से अच्छे से लिख के फिर से पासवर्ड स्टेप बाय स्टेप लिख के login करो। अगर उसके बाद भी ये login नहीं होती तो चलिए मैं आपको एक एक ट्रिक बताता हूँ जिसके ज़रिए आप अच्छे से login कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को पूरा अच्छे से देखिएगा। तो दोस्तों, आप यहाँ पे एक काम कर सकते हो, पासवर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है forget password and forget users. तो पहले सबसे पहले आपको फॉरगेट यूजर पे जाना है। यहाँ पे आप फॉरगेट यूजर करके अपना यूजर अच्छे से फिर से चेक कर लेना है और आपको यहाँ पे पासवर्ड जाके एक एक न्यू पासवर्ड आपको बना लेना है। फिर उसके बाद जब भी आप यहाँ पे अपना पासवर्ड या करेंगे तो चलिए दोस्तों हम इसको पहले कर लेते हैं। अगर मैंने इसको आपको बताया तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, तो चलिए हम इसको रोक के मैं वीडियो कर लेता हूँ, फिर आपको login करके दिखाता हूँ ये इस आईडी पासवर्ड से login होता है कि नहीं। दोस्तों, मैंने यहाँ पे अपना फॉरगेट यूजर नेम और फॉरगेट पासवर्ड करके एक नया पासवर्ड बना लिया और मैंने यहाँ पे पासवर्ड और यहाँ पे अच्छे से लिख दिया है। तो इसके बाद आपको यहाँ पे अब फिर से login के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो देखते हैं ये प्रॉब्लम अभी सही हुआ है कि नहीं इस ट्रिक से। तो हम यहाँ पे login के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया, रिकैप्चा का ऑप्शन ले रहा है, ये ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाता है रिकैप्चा का ऑप्शन। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे प्लीज़ वेट का ऑप्शन ले रहा है। दोस्तों आप यहाँ पे देखोगे मेरी वेरीफाई यूजर का ऑप्शन आ रहा है और Account अपने आप ओपन होने लगा। दोस्तों तो दोस्तों आप इस तरीके से अपना कर सकते हैं। दोस्तों आपको एक बात बता दूँ, आपको यहाँ पे एक एम पिन अपना बनाने ला है, क्योंकि बार बार आप अपना आईडी पासवर्ड तो डाल नहीं सकते, क्योंकि आईडी पासवर्ड बहुत बार डालना पड़ता है, इसलिए आप एक एम पिन अपना बना लीजिए जिसके जरिए आप एक एम पिन डालने के जरिए आप अपना खोल सकते हैं। तो देख, दोस्तों देखिए मेरा Account यहाँ पे बन के रेडी हो गया। जैसा कि आप देख सकते हो मेरा Account अच्छे से तैयार हो गया है और हम चाहूँ तो यहाँ से अपना टिकट आसानी से बुक कर सकता हूँ। तो अगर दोस्तों आपको टिकट बुक करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप जाके टिकट वहाँ से अच्छे से बुक कर सकते हैं। अगर और भी कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट करें, हम उस पर वीडियो जरूर बनाएंगे। दोस्तों इस तरीके से आप अपना जो भी इशू आ रहा था, जो भी था, मैंने इसको आपको बता दिया है। अगर आपने वीडियो को अच्छे से देखा है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको और भी कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं तो आप हमें ज़रूर बताएं, उसकी हम अच्छे से खातिरदारी करेंगे और आपका जो भी प्रॉब्लम्स होगा उसको Solve करके आपको बता देंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।